हेलो गाइज़ आज मैं लेकर आई हूँ आप सबके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव सी homeremedy, घरेलू नुस्खे, बहुत ही इफ़ेक्टिव ये hair oil है हमारे हेयर प्रॉब्लम के लिए। मैंने ये hair oil अपने बेटे के लिए बनाई क्योंकि मुझे अभी से उसका ख्याल रखना है, क्योंकि आजकल के टाइम पे अर्ली एज में बच्चों के बाल वाइट होने लगते हैं, तो इसलिए मैंने इसे प्रिपेयर करके रख दिया ताकि उसका अभी से ख्याल रखा जाए। तो चलिए देखते हैं इसे बनाना कैसे है। इस hair oil में सबसे पहली चीज़ मैंने जो यूज़ की है वो है एलोवेरा लीव्स। तो ये देखिए मैंने फ्रेश लिया, अभी मैंने इसे कट करके इसे गमले से लाई हूँ। तो ये देखिए इस तरह से इसमें जो निकल रहा है ये येलो कलर का लिक्विड सा, तो ये इसका जहर होता है। आपने इसे रख देना है, फ़ौरन ही नहीं यूज़ करना है, आपने इसे रख देना है, ये बिल्कुल अच्छे तरीके से निकल जाएगा। 10 से 15 मिनट के लिए आप रख दीजिए, फिर वॉश करके फिर आपने इसे जेल निकाल लेना है। तो ये देखिए इस तरह से बीच में से कट कर देना है। आप अगर आपके पास alovera gel नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, बाकी सारी चीज़ें इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से आपके पास अगर नाइफ़ हो तो इससे स्क्रैच करके इससे आपने निकाल लेना। बहुत ही आसानी से हमारा ये alovera gel का जो जेल होता है बहुत अच्छे से कलेक्ट हो जाएगा, या फिर आपके पास फॉग हो तो फॉग की मदद से भी आप इसे निकाल सकते हैं। तो ये देखिए बहुत आसानी से इसका जेल निकल जाता है। और तो मैंने यहाँ पे एक कप के करीब ले लिया, तो ये काफ़ी होगा हमारे hair oil के लिए। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर आपके पास इतना नहीं है तो आप थोड़ा सा भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे ले लिया मैंने mustard oil. Mustard oil की भी कोई क्वांटिटी नहीं है, आप ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं, मगर mustard oil बिल्कुल प्योर होना चाहिए, ऑर्गेनिक होना चाहिए, बाज़ार वाला तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए।
आप कम।
अगर आपके पास mustard oil नहीं है तो आप इसकी जगह तिल का तेल यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि तिल का तेल भी बालों के बहुत अच्छा होता है। तो ऑर्गेनिक आपको ऑनलाइन मिल जाएगा तिल का तेल। तो यहाँ पे ले लिया, दूसरी चीज़ मैंने ले ली curry leaves ले ली। अब इसमें ऐड करेंगे black pepper, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, कम या ज़्यादा। इसमें ऐड किया लौंग। सारी चीज़ों को अच्छे से क्रश कर लेना है। ये तो ये देखिए हमारा alovera gel कितने अच्छे से पक रहा है। अब इसमें ले, ले लिया मैंने मेथी और कलौंजी, यानी fenugreek seed और onion seed. तो इस तरह से हमें इसे सारी चीज़ों को क्रश कर लिया, बहुत अच्छा सा क्रश हो गया ये। अब मैंने इसमें ऐड कर दिया ऑयल में, इसे भी हमें हल्के आंच पे पका लेना है। फ्लेम को आपने बिल्कुल लो रखना है, जलाना नहीं है सारी चीज़ों को, बस इसे पका लेना है। अभी हमने काली मिर्च और लौंग डाली है, तो काली मिर्च बहुत अच्छा होता है हमारे स्कैल्प के लिए। स्कैल्प में इचिंग होती है या फिर डैंड्रफ होती है तो उससे फाइट करता है। और जो हमने लिया है लौंग, लौंग भी बहुत अच्छी होती है, जैसे हमारे स्किन में हेयर का कलर ब्लैक होता है तो उसे इंक्रीज़ करता है।
तो यहाँ पे ले लिया मैंने रो बनाना, इस तरह से उसे दो पार्ट्स में कट कर लिया। अब इसमें इंसर्ट करेंगे कील, लोहे की कील है, क्योंकि बनाने में बहुत ज़्यादा आयरन होता है और हमें इस आयरन को और और ज़्यादा बढ़ाना है, बिल्कुल काला कर देना है केले को। तो इस तरह से रख के इसे बंद कर देना है और फ्रीज़ में रख देंगे दो से तीन दिन के लिए, बहुत अच्छे से बिल्कुल काला हो जाएगा केला। मैं आपको दिखा नहीं सकती, वीडियो कहीं मिस हो गई है, तो मैंने केले को रख दिया था दो से तीन दिन के लिए, पूरी तरीके से काला हो गया। इसे पतले पतले पीसेस में मैंने कट कर लिया, किल निकाल लिया था। तो ये देखिए इस तरह से पतले पतले पीसेस में कट करके इसे सुखा लिया। आप चाहें तो पंखे की हवा में सुखा लें, फ़ैन की हवा में आप सुखा सकते हैं या फिर मॉर्निंग सनलाइट में भी, मॉर्निंग की सनलाइट में भी आप इसे सुखा सकते हैं। तो ये देखिए बहुत अच्छे से सूख गया है। अब मैं इसका पाउडर बना लूँगी। इसे भी हम hair oil में ऐड करेंगे क्योंकि ये बहुत अच्छा होता है बालों के लिए कच्चा केला। तो ये hair oil बहुत ही इफ़ेक्टिव है हमारे सारे हेयर प्रॉब्लम्स के लिए। आपके बाल झड़ रहे हैं या थिन है या लंबाई नहीं बढ़ रही या फिर आपके वाइट हेयर हैं तो सबको, सब पे बहुत इफ़ेक्टिव है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसका पाउडर बना लिया, बहुत अच्छे से इसका पाउडर बन गया है और बहुत ही इफ़ेक्टिव है ये Kache kele का पाउडर। हम सभी जानते हैं कि केला बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है हमारी हेल्थ के लिए, लेकिन इसके छिलके भी बहुत ही बेनिफिशियल है हर चीज़ के लिए। आप इसे Kache kele का
केले के छिलके के ऊपर आप शहद दो ड्रॉप डाल के आप उसे चेहरे पे स्क्रब करें तो बहुत अच्छी Shiny सॉफ्ट आपकी स्किन हो जाती है। और केले के छिलके के सुख, सुखा के उनका पाउडर बना के आप प्लांट्स में डालें तो आपके प्लांट्स बहुत हेल्दी होते हैं, बहुत अच्छा ग्रो करता है। तो इस तरह से आप इसका केले का यूज़, केले के छिलके का यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसका पाउडर बना लिया, अच्छे से इसे छान लिया, अब इसमें ऐड कर देंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसे पाउडर बना के ऐड कर दिया इस ऑयल में और इसे भी थोड़ा सा पका लूँगी, बस दो से तीन मिनट के लिए अच्छे तरीके से गर्म कर देंगे। तो ये देखिए इस तरह से आप अपने बच्चों के लिए इस तरह के hair oil बना के रखिए ताकि आपके बच्चे, बच्चों के बाल जो हैं अर्ली एज में जो वाइट होने वाइट होने लगते हैं, वाइट ना हो और अच्छी उनकी ग्रोथ रहे, अच्छी लेंथ रहे। तो ये देखिए मैंने इसमें ऐड कर दिया coconut oil. तो अब इसमें ऐड किया मैंने coconut oil, इसे भी बस गर्म कर लेंगे। Coconut oil डाल के बस हमें गर्म कर लेना है, पकाना नहीं है क्योंकि coconut oil पकाने से उसके जो गुडनेस होती है वो ख़त्म हो जाती है, कम हो जाती है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस गर्म कर लेना है। तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और ठंडा करके हम इसे एक बॉटल में निकाल लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही इफेक्टिव हमारा hair oil बन के तैयार हो गया।
तो ये देखिए बन के हमारा तैयार हो गया hair oil. आप यूज़ कीजिए, आपके हस्बैंड यूज़ करें और आपके बच्चे, बच्चों को भी आप यूज़ कीजिए, क्योंकि बच्चों के आजकल के अर्ली एज में ही हेयर वाइट होने लगते हैं। तो उससे बचाव के लिए आपको पहले से ही तैयारी करनी होगी। तो इस तरह के आप hair oil बना के रखिए। खैर, मेरी बेटी को कोई सा भी ऑयल सूट नहीं करता, मैं उसके लिए ड्राई ऑयल बना के रखती हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊँगी।
तो ये देखिए इस तरह से ऑयल बन के तैयार हो गया है और इसे छानना नहीं है, आपने इसे ऐसे ही रख देना है। सारी जितनी भी चीज़ें हैं सारी नीचे बैठ जाएगी और तेल ऊपर आ जाएगा। तो जब आप यूज़ करें तो छान के ले लीजिए, छान के यूज़ कर लीजिए, लेकिन इसे छान के अलग मत कीजिए, क्योंकि ये जितने दिन तक रहेंगे इस ऑयल में अपनी गुडनेस इसमें ऑयल को देते रहेंगे, तो इसलिए छानना नहीं है। ऑयल कम हो जाता है तो आप इसमें ऑयल ऐड करते रहिए और पाँच से छः महीने तो बहुत ही आराम से ये चल जाएगा, इसकी गुडनेस में कोई कमी नहीं आएगी। तो आपने स्कैल्प पे लगा के जड़ों में अच्छे से लगा के स्टीम ले लीजिए तो बहुत अच्छे इसके रिजल्ट आएंगे।